हेलो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आरआरसी ग्रुप डी भर्ती परीक्षा में बैठने वाले सभी उम्मीदवारों के लिए। अगर आप 100% एक पद अपना फिक्स करना चाहते हो ग्रुप डी भर्ती परीक्षा में तो डेफिनेटली इस वीडियो को दोस्तों आप कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि बहुत लोग आप लोगों को कंपटीशन बताए होंगे, बहुत लोग आप लोगों को बताए होंगे कि कितना कट ऑफ जाएगा, लेकिन एक यूनिक ऑफिशियल आंकड़े के साथ इस वीडियो में मैं पूरा कंपटीशन आप लोगों के साथ साझा करूंगा। कुछ लोगों का कहना है कि करीब एक करोड़ पच्चीस लाख इसमें फॉर्म भरे हैं, कुछ लोगों का कहना है एक करोड़ सोलह लाख इसमें फॉर्म भरे हैं। लेकिन दोस्तों क्या ऑफिशियल है आप लोगों को पता होगा, स्क्रीन पर आप लोग देख सकते हो ऑन गोइंग एक जब नोटिस जारी किया था रेलवे, तो उसमें बताया था कि कितने फॉर्म आए हैं रेलवे ग्रुप डी भर्ती परीक्षा के लिए। एक करोड़ पंद्रह लाख दोस्तों उसमें फॉर्म भरे गए हैं। तो उसी के बिहाफ पर दोस्तों ऑफिशियल किस जोन में कितना फॉर्म भरा है, कितने उसमें कंपटीशन है, पूरी इंफॉर्मेशन स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ साझा करूंगा। साथ के साथ ये भी बताऊंगा कि आप लोगों का एग्जाम सिटी की इंफॉर्मेशन कब आएगी ऑफिशियल वेबसाइट पर, इसकी परीक्षा 17 अगस्त से 100% आयोजित कराई जाएगी कि नहीं। बने रहिए दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं की हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आप लोगों को हर एक इन्फॉर्मेशन हमेशा मिलती रहे। तो यहाँ पर सबसे पहले बात कर लेते हैं कि टोटल फॉर्म कितने भरे हैं और कितने वैकेंसी हैं। आप लोगों को पता है एक लाख तीन हज़ार सात सौ उनहत्तर इसमें वैकेंसी है ग्रुप डी में। टोटल एप्लीकेशन की बात किया जाए एक करोड़ पंद्रह लाख सड़सठ हज़ार दो सौ अड़तालीस दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म भरे हैं। ऑल ओवर कंपटीशन की बात किया जाए तो एक सीट पर इसके हिसाब से 112 उम्मीदवारों का कंपटीशन देखने को आप लोगों को मिलेगा, लेकिन ओवरऑल आंकड़ा है। अभी आप लोगों को दोस्तों इन्फॉर्मेशन मैं देता हूं कि कितना आप लोगों का कट ऑफ जा सकता है। इसके अलावा यहां पर समझिएगा हर एक जोन का पूरा दोस्तों एक सीरियल वाइज इंफॉर्मेशन मैं यहां पर दिया हूं कि कितना कंपटीशन देखने को मिलेगा घटते क्रम में। दोस्तों यहां पर पूरा एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन है। दरअसल दोस्तों ये एक सीट पर एक सौ बानवे आप लोगों को लग रहा होगा कंपटीशन है। ये दोस्तों 100% अटेंडेंस लगने के बाद कंपटीशन आप लोगों को बताया गया है, लेकिन 100% अटेंडेंस कभी नहीं लगता दोस्तों। 50 से 55% केवल अटेंडेंस इस बार लगने की इंफॉर्मेशन है। उसमें से भी दोस्तों कुछ लोग ऐसे उम्मीदवार जरूर होते हैं जो केवल परीक्षा देने जाते हैं, उनकी कोई तैयारी नहीं होती है। तो आप लोग दोस्तों यहाँ पर कंपटीशन 40% या 50% पर ही मानकर चलिए। ओवरऑल दोस्तों अगर 50% माना जाए तो इलाहाबाद जोन में आप लोगों को शायद पता होगा कि नौ लाख ग्यारह हज़ार बयासी फॉर्म भरे हैं। वैकेंसी की बात किया जाए तो चार हज़ार सात सौ तीस वैकेंसी है। इस हिसाब से एक सौ बानवे कैंडिडेट का लगभग एक सीट पर दोस्तों कंपटीशन आप लोगों को यहाँ पर बताया गया है। लेकिन हमने आप सभी को जैसा कि बताया पचास परसेंट भी दोस्तों पॉसिबिलिटी नहीं लग रही है इस बार अटेंडेंस लगने की।
उस हिसाब से अगर इसका दोस्तों आधा करोगे तो आप लोगों को छियानवे करीब कंपटीशन एक सीट पर इलाहाबाद जोन में एक स्टूडेंट को देखने को मिल सकता है। दोस्तों यहाँ पर आप लोग आगे देखिए, जयपुर की बात किया जाए तो नौ लाख इकसठ हज़ार सत्ताईस फॉर्म भरे हुए हैं। वैकेंसी की बात किया जाए तो पाँच हज़ार दो सौ उनचास वैकेंसी है। यहाँ पर कंपटीशन की बात किया जाए तो एक सौ तिरासी इसमें कंपटीशन एक सीट पर लोगों को ओवरऑल हंड्रेड परसेंट यदि अटेंडेंस लग जाती है तो देखने को मिलेगी, लेकिन हंड्रेड परसेंट ना आज तक लगा है ना लगने की दोस्तों आसार है। अगर पचास परसेंट अटेंडेंस माना जाए तो यहाँ पर आप लोगों को लगभग इक्यानवे कैंडिडेट का एक सीट पर कंपटीशन देखने को मिलेगा, इक्यानवे पॉइंट फाइव। यहीं अगर दोस्तों बिलासपुर की बात किया जाए तो करीब दो लाख तिरासी हज़ार दो सौ इक्कीस फॉर्म भरे हुए हैं। वहाँ पर एक सौ सत्तर कैंडिडेट का एक सीट पर कंपटीशन देखने को मिलेगा, लेकिन पचास परसेंट जैसा कि हमने बताया दोस्तों अटेंडेंस लगने के हिसाब से अगर लिया जाए पचासी एक सीट पर कंपटीशन देखने को मिल सकता है आप लोगों को कैंडिडेट का। हमारा यही प्रयास रहता है कि आप लोगों का टाइम वेस्ट ना हो, आप लोगों को कम समय में पूरी इन्फॉर्मेशन बता दिया जाए। यहाँ पर दोस्तों आप लोग अपने से देख लीजिए, आगे की जोन को अपने से समझ लीजिए कि किस तरीके से आप लोगों को कंपटीशन एक सीट पर देखने को मिलेगा और कितना फॉर्म वहाँ पर भरा गया है। पर दोस्तों आप लोगों को जिस तरीके से मैं एक दो आंकड़े बताया हूँ उसी तरीके से समझते रहिए। यहाँ पर गोरखपुर की बात किया जाए तो कितना फॉर्म भरा है और कितना वैकेंसी है। न्यू दिल्ली की बात किया जाए तो कितने फॉर्म भरे हैं, कितने वैकेंसी हैं। कोई भी जोन नहीं दोस्तों यहाँ पर छूटा है। अगर गुवाहाटी की बात किया जाए तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। कोलकाता की बात किया जाए तो यहाँ पर देख सकते हो। सिकंदराबाद की बात किया जाए तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। मुंबई का किस तरीके से देखने को उसी के आधार पर मिलेगा कंपटीशन, समझ सकते हो। चेन्नई का किस तरीके से दोस्तों कंपटीशन है यहाँ पर समझ सकते हो। हुबली का किस तरीके से कंपटीशन देखने को मिल सकता है दोस्तों। मुंबई का भी आप लोग समझ सकते हो कि कितने फॉर्म भरे गए हैं और कितने वैकेंसी हैं और कितने एक सीट पर कंपटीशन है। दो तीन ऊपर आप लोगों को मैं समझाया था कि पचास परसेंट ही आप लोगों को इसका हाफ करके ही समझना है कंपटीशन एक सीट पर कितना है। दोस्तों उसी तरीके से सभी जोन पर आप लोग अप्लीकेबल करके समझ लीजिए, यदि जिस भी जोन से आप लोग बिलोंग करते हो उसका। दोस्तों एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन और आप लोगों को समझ लेना चाहिए, यदि आप डेडिकेशन से तैयारी कर रहे हो तो थ्री टाइम्स कैंडिडेट दोस्तों वैकेंसी के बुलाए जाएंगे पीईटी के लिए। इसके अलावा दोस्तों वन बाई थर्ड का इसमें निगेटिव मार्किंग भी है, आप लोगों को पता है। सत्रह अगस्त से कंडक्ट कराई जाएगी कि नहीं, कुछ लोगों का ये सवाल आता रहता है। डेफिनेटली हंड्रेड एंड वन परसेंट दोस्तों रिक्रूटमेंट सेल पूरी तैयारी कर रखा है। सत्रह अगस्त से ही आप लोगों की परीक्षा कंडक्ट कराई जाएगी। उससे पहले आप लोगों का शेड्यूल भी आ जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट पर फुल। अगर बात किया जाए एग्जाम सिटी की जानकारी कब मिलेगी, परीक्षा से दस दिन पहले, यानी कहने का मतलब है कि आठ अगस्त के करीब आप लोगों को एग्जाम सिटी की जानकारी दे दी जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट पर। इसके अलावा अगर बात किया जाए एडमिट कार्ड जो आप लोगों को परीक्षा सेंटर पर लेकर जाना है कितने दिन पहले आएगा, तो चार दिन पहले दोस्तों आप लोगों को पता है आरआरबी Admit Card जारी कर देता है ऑफिशियल वेबसाइट पर। इसके अलावा कोई भी इन्फॉर्मेशन और आएगी डेफिनेटली आप लोगों तक इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।